आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, आपका आज का प्रश्न है, रेमण्ड कैटेल द्वारा कितने व्यक्तित्व कारक प्रस्तावित किए गए? ठीक है, आपके पास चार विकल्प दिए हैं, पाँच, चौदह, सोलह और अठारह। तो चलिए जान लेते हैं क्या कि रेमण्ड कैटेल ने अपने व्यक्तित्व में कितने आयामों का वर्णन किया है। तो क्या सकते हैं कि रेमण्ड कैटेल ने सोलह व्यक्तित्व आयामों का वर्णन किया है। कितने? रेमण्ड कैटेल, रेमण्ड कैटेल ने, कैटल ने सोलह व्यक्तित्व आयामों का वर्णन किया है। सोलह व्यक्तित्व आयामों का, आयामों का वर्णन किया है। अब वो सोलह व्यक्तित्व आयाम कौन-कौन से हैं हम उसके बारे में जान लेते हैं। तो हम गिन लेते हैं सोलह के सोलह को। तो सबसे पहला जो आयाम होता है वो होता है क्या? अमूर्तता, अमूर्तता, ठीक है, अमूर्तता। दूसरा है आपका क्या? दूसरा है आशंका, दूसरा है आशंका, ठीक। तीसरा है आपका प्रभुत्व, प्रभुत्व। चौथा है संवेगात्मक स्थिरता, संवेगात्मक स्थिरता। पांचवा है परिवर्तन के लिए खुलापन, परिवर्तन के लिए के लिए खुलापन, ठीक है। छठा है आपका क्या? आजीविका, आजीविका। सातवां है आपका पूर्णतावाद, पूर्णतावाद। आठवां है विशेषाधिकार, विशेषाधिकार, ठीक है। आगे बचे हुए आठों को हम जान लेते हैं। तो नौवां आपका क्या होता है? नौवां है आपका तर्क, तर्क। दसवें पे आपको दिया हुआ है नियम चेतना, नियम चेतना। ग्यारहवें पे है आत्मनिर्भरता, आत्मनिर्भरता, ठीक है। बारहवां आयाम है आपका संवेदनशीलता, संवेदन, संवेदनशीलता, ठीक है। चलिए आगे जान लेते हैं। तेरहवां आयाम है तनाव, तनाव। चौदह है सामाजिक साहस, सामाजिक साहस, ठीक है। पंद्रहवा है आपका सतर्कता, सतर्कता, ठीक है। और सोलहवां तथा आखिरी आयाम है आपका गर्म जोशी। क्या है? गर्म जोशी। तो चलिए अब आ जाते हैं आपके विकल्प पे। तो आपके पास में जो आपका विकल्प दिया हुआ है पाँच, चौदह, सोलह और आठ, तो आप क्या कह सकते हैं कि आपका तीसरा वाला विकल्प सोलह आपका सही उत्तर होगा। धन्यवाद।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।